राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रमुख डॉक्टर मोहन राव भागवत दो दिवसीय प्रवास पर मंगलवार को चित्रकूट आएँगे। वह यहाँ संघ की बैठक वर्ग में शामिल होंगे और पंचकर्म चिकित्सा कराएँगे। जानकारी के मुताबिक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सर संघ चालक डॉक्टर मोहन भागवत 5 नवंबर को चित्रकूट पहुँचेंगे। वह यहाँ दो दिन रहेंगे और 7 नवंबर को जबलपुर प्रस्थान करेंगे। संघ प्रमुख के चित्रकूट आगमन के मद्देनजर संघ पदाधिकारियों ने तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। संघ पदाधिकारियों और चुनिंदा सब सेवकों को दायित्व सौंपे गए हैं। प्रशासन और पुलिस ने भी व्यापक इंतजाम किए हैं। सुरक्षा के लिहाज से अतिरिक्त पुलिस बल की तैनाती कर दी गई है। संघ से जुड़े सूत्रों ने बताया कि सर संघ चालक चित्रकूट में आरोग्य धाम परिसर में ठहरेंगे। वह यहाँ उद्यमिता परिसर में आयोजित जिला और प्रांत स्तरीय पदाधिकारियों के वर्ग को संबोधित करेंगे। संघ के शताब्दी वर्ष के उपलक्ष्य में होने वाले कार्यक्रमों और संघ की कार्य योजना से संबंधित बैठकों में भी इस दौरान होंगी। संघ प्रमुख उनमें भी शामिल होंगे। डॉक्टर भागवत आरोग्य धाम में पंचकर्म चिकित्सा कराएँगे। मर्मज्ञ पंडित राम किंकर उपाध्याय जन्म शताब्दी समारोह में भी शामिल होंगे। इस कार्यक्रम में शामिल होने राष्ट्रीय संत मानस मर्मज्ञ मोरारी बापू भी सोमवार को चित्रकूट पहुँचे हैं। माना जा रहा है कि बैठकों में शामिल होने संघ के कुछ और शीर्ष पदाधिकारी भी चित्रकूट पहुँच सकते हैं। बता दें कि चित्रकूट में संघ के कार्यक्रम, बैठकें और चिंतन शिविर पहले भी हो चुके हैं। चित्रकूट और सतना के समीपी रामवन में संघ के राष्ट्रीय चिंतन शिविर भी आयोजित किए जा चुके हैं।